अपने ब्लॉग Website के लिए किस तरह से dofollow backlink बनाएंगे। तो फाइनली फ्रेंड, आज का वीडियो हमारा इसी टॉपिक पे है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि किस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी के साथ अपने ब्लॉग Website के लिए dofollow backlink क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों, dofollow backlink हर एक Website के लिए ज़रूरी होता है। अगर आप अपने साइट के ऊपर जल्द से जल्द Traffic लाना चाहते हैं तो आपको अपने साइट के लिए dofollow backlink ज़रूर क्रिएट करना चाहिए। अभी के डेट में दोस्तों गूगल उसी पोस्ट को, उसी साइट को जल्दी रैंक करवाता है जिस साइट का या जिस पोस्ट का dofollow backlink अधिक होता है। इसीलिए दोस्तों मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप लोग अपने ब्लॉग पोस्ट या आप लोग अपने साइट के लिए dofollow backlink जरूर क्रिएट करें। अगर दोस्तों आप लोग सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सिंपली दोस्तों आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा। सिंपली उसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो आप इस पेज के ऊपर पहुंच जाएंगे। अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे दोस्त पूछते हैं कि DAPA कैसे इंक्रीज करना है। तो भाई आपको अपने ब्लॉग पोस्ट के लिए या ब्लॉग के लिए dofollow backlink क्रिएट करना होगा। उसके लिए दोस्तों हमने यहाँ पर एक आर्टिकल लिखा है, उसे आपको यहाँ पे पढ़ लेना है। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप पढ़ना नहीं चाहते हैं तो हमने यहाँ पे कुछ लिस्ट प्रोवाइड किया है जहाँ पे दोस्तों आप लोग कमेंट के द्वारा dofollow backlink क्रिएट कर सकते हैं। सिंपली दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत तरह का आपको लिस्ट देखने को मिल रहा है। पर्सनली हमने इन सारे लिस्ट के ऊपर लगभग हमने कमेंट करके dofollow backlink क्रिएट किया है, वही मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। जैसा कि फ्रेंड आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये डोमेन है, इसको आपको यहाँ से कॉपी करना है और यहाँ पे न्यू टैब में आपको इसे ओपन करना है। ओके, इस साइट के ऊपर पहुंचने के बाद आपको बहुत तरह का यहाँ पे पोस्ट देखने को मिलेगा। कोई भी एक पोस्ट आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। चलिए हम इसे यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आपको अकाउंट बनाना होगा। अकाउंट कैसे बनाना है चलिए मैं आपको दूसरे टैब में ओपन करके बता देता हूँ। जब दोस्तों आप लोग इस साइट का कोई भी पोस्ट ओपन करेंगे, आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको लॉगिन और रजिस्टर बटन देखने को मिलता है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे रजिस्टर बटन के ऊपर क्लिक करके अपना यहाँ पे अकाउंट बना लेना है। ठीक है, यूज़र नेम, ईमेल आईडी और लोकेशन डालने के बाद आप कैप्चा फिल करके क्रिएट अकाउंट कर लेंगे। यहाँ पे दोस्तों अकाउंट बनाना बहुत ही आसान है। अकाउंट बन जाने के बाद उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद कोई भी पोस्ट आप यहाँ पे ओपन करेंगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, और साथ में यहाँ पे आपको कमेंट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे दोस्तों सब्जेक्ट में आप कुछ भी दे सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप कुछ इन्फॉर्मेशन दे दें।
जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों, आपको आर्टिकल पढ़ लेना है, इसमें क्या बोला जा रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कमेंट वगैरह भी आप यहाँ पे देख लेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो आपको सब्जेक्ट लिखना है, कुछ भी आप लिख सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों आपको कमेंट जो करना है वो इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। एंकर टैग का आपको इस्तेमाल करना है, वो कैसे करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। गूगल पे जाना है और यहाँ पे दोस्तों आपको लिखना है एंकर टैग और आपके सामने ये साइट ओपन हो जाएगा, इसे आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों ट्राई it your self के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको इन सब टैग को यहाँ से हटा देना है, ओके, इनको भी हटा देना है, ओके। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना पोस्ट का यूआरएल या अपने साइट का यूआरएल डालना है। वो कैसे डालना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा एक पोस्ट है, ठीक है। इसका यूआरएल हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पे इसे पेस्ट कर देना है और इसका जो भी नाम देना चाहते हैं वो आप यहाँ पे लिखेंगे। चलिए इसका नाम भी दे देते हैं, इतना हम दे देते हैं, ओके। इसके टाइटल को हम कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे रन बटन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करके एक बार चेक कर लेंगे कि आपका साइट यहाँ पे ओपन हो रहा है या नहीं हो रहा है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा साइट सक्सेसफुली ओपन हो रहा है। अब आपको इस कोड को यहाँ से कॉपी कर लेना है, कंट्रोल ए दबाना है, कंट्रोल सी दबाना है, ठीक है। यहाँ से ऐसे भी कॉपी कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड आपको जाना है, यहाँ पे इसे पेस्ट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप प्रीव्यू भी कर सकते हैं और सेव भी कर सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों हम लोग डायरेक्ट यहाँ पे सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद फ्रेंड आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारा जो कमेंट है ये सक्सेसफुली यहाँ पे सबमिट हो चुका है, ठीक है, न्यू आईडी, ओके। और यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हैं जो लिंक हमने लगाया है वो लिंक यहाँ पे प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है। अब इसको चलिए हम लोग चेक कर लेते हैं कि dofollow backlink है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं ये dofollow backlink है। चलिए हम इसे और एडिट कर देते हैं, एडिट एस HTML के ऊपर क्लिक करके। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कहीं पे भी नो फॉलो backlink नहीं बोला जा रहा है, ओके। ये 100% dofollow backlink है। तो इसी तरह से दोस्तों आपको यहाँ पे backlink बनाना है।
सिंपली दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं। चलिए सबसे पहले मैं इसका एलेक्सा रैंकिंग आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो एलेक्सा रैंकिंग है इसका 2000 कुछ है और यहाँ पे यूएस में जो इसका रैंकिंग है ये चार सौ चौरानवे है। और साथ ही साथ दोस्तों ये लगभग 43,741 साइट से ये लिंक है। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग किस तरह से अपने साइट को लिंक करेंगे वो भी इस साइट के ऊपर। सिंपली दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं पोस्ट ए कमेंट, इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा।
अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पे आपको क्या करना है। सबसे पहले आप यहाँ पे अपना नाम लिख दें, जो भी आप नाम देना चाहते हैं। चलिए हम यहाँ पे अपना नाम दे देते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम अपना नाम लिख देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे अपने साइट का ईमेल आईडी देंगे और यहाँ पे हम अपने साइट का यूआरएल देंगे। चलिए हम यहाँ पे अपने साइट का यूआरएल लिखते हैं। तो सिंपली हमारे साइट का यूआरएल यहाँ पे ये है। अब दोस्तों यहाँ पे आप रिमेंबर कर लें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो कमेंट फिल करना है उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे आपको एक मैसेज यहाँ पे टाइप करना होगा। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से आप कर सकते हैं। सिंपली हम लोग इस यहाँ से कम्प्लीटली हटा देते हैं। अब दोस्तों आपको ये कोड देखने को मिल रहा है, ये कोड आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिंपली दोस्तों इस कोड को यहाँ पे पेस्ट करें। पेस्ट करने के बाद आप यहाँ पे साइट का यूआरएल देंगे। तो हमारे साइट का यूआरएल यहाँ पे है। चलिए मैं इसे पेस्ट करता हूँ। सिंपली हमने यहाँ से इसे कॉपी कर लिया। अब यहाँ पे हम इसको पेस्ट करेंगे। यहाँ पे हमने इसे पेस्ट किया। अब यहाँ पे जो यूआरएल नेम है तो यहाँ पे आप लोग अपना नाम लिख दें, जो भी आपका नाम है। चलिए हम यहाँ पे अपना नाम लिख देते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आप चाहो तो कुछ कमेंट भी लिख सकते हो, जैसा कि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। इस तरह से आप लिख सकते हो। तो चलिए हम अभी फ़िलहाल कुछ भी यहाँ पे नहीं लिखते हैं। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ से इसे प्रीव्यू करके देखेंगे। चलिए हम प्रीव्यू के ऊपर करते हैं क्लिक। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारा प्रीव्यू आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग पोस्ट के ऊपर करेंगे क्लिक, तो ये पोस्ट हमारा पब्लिश हो गया। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं ये पोस्ट हमारा कम्प्लीटली पब्लिश हो गया है। और यहाँ से आप लोग फिर से अगर चाहते हैं तो फिर से कर सकते हैं। तो इसी तरह से आप लोग ये सब साइट के ऊपर कमेंट कर सकते हैं।
अब चलिए मैं आपको दूसरे साइड के बारे में बताता हूँ। दूसरा साइड हमारा यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसके ऊपर आपको विजिट करना है। चलिए इसे हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद हम लोग यहाँ पे इसे पेस्ट करके क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं ये साइड यहाँ पे ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे ब्लॉग के ऊपर जाना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत तरह का आर्टिकल देखने को मिल जाता है। ओके, सिंपली दोस्तों कोई भी एक आर्टिकल आप यहाँ से ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद इस आर्टिकल को अगर आप रीड करना चाहते हैं तो कर सकते हो, वरना दोस्तों आप लोग यहाँ पे डायरेक्ट कमेंट करेंगे। चलिए यहाँ पे थोड़ा सा कुछ इन्फॉर्मेशन दे देते हैं, जैसे लिख देते हैं वेरी गुड। उसके बाद हम लोग यहाँ पे एच टी एम एल कोडिंग का इस्तेमाल करेंगे। ये वाला कोडिंग को आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है।
कॉपी करने के बाद आप यहाँ पे इसका इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको इसे पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आपको सेव बटन के ऊपर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे नाम डाल देना है और ईमेल आईडी डाल देना है और Website का यूआरएल डालना है। उसके बाद फ्रेंड आप इस बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे साइट के ऊपर जो भी नया पोस्ट है वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड आप लोग यहाँ पे पोस्ट कमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा जो कमेंट है ये सक्सेसफुली पब्लिश हो चुका है और वो दिख भी रहा है, ठीक है, अप्रूव भी हो चुका है। कोई भी बंदा इस लिंक के ऊपर क्लिक करके हमारे साइट के ऊपर पहुंच सकता है। ओके, अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पे कितना लिस्ट है। यहाँ पे दोस्तों आपको बहुत तरह का आपको लिस्ट देखने को मिल जाएगा। आप सारे के ऊपर कमेंट करके अपना dofollow backlink create कर सकते हैं। तो इसी तरह से दोस्तों आपको backlink बनाना है। हमने आपको बहुत सिंपल प्रोसेस बताया कि कैसे आपको बनाना है और इस आर्टिकल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। डायरेक्टली आप लोग यहाँ पे पहुँच करके जितना भी आप लोग backlink बनाना चाहते हैं बना सकते हैं।
तो फाइनली फ्रेंड ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.